नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूँ अंकिता। आम बजट से लोगों को बहुत सारी उम्मीदें हैं। लगातार बढ़ती महँगाई ने घर का बजट बिगाड़ कर रख दिया है, तो ऐसे में लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इस साल का बजट कुछ राहत लेकर आ सकता है। 1 फरवरी 2023 को आगामी वित्त वर्ष के लिए देश का आम बजट पेश होने जा रहा है। वित्त मंत्री nirmalasitharaman लोकसभा में सुबह 11 बजे आम बजट पेश करेंगी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आम बजट कैसे तैयार होता है और इसके पीछे सरकार के कितने विभाग की मेहनत जुड़ी होती है और कैसे इस बजट को गुप्त रखा जाता है? तो आइए जानते हैं बजट से जुड़ी रोचक बातें। भारतीय संविधान के आर्टिकल 112 के अनुसार केंद्रीय बजट देश का सालाना फाइनेंशियल लेखा जोखा होता है। इसमें सरकार की कमाई और खर्च का अनुमानित विवरण होता है, जिससे सरकार बजट के जरिए विशेष वित्तीय वर्ष के लिए पेश करती है। भारत में वित्त वर्ष 1 अप्रैल से 31 मार्च तक होता है। इसी अवधि के लिए केंद्रीय बजट पेश किया जाता है। बजट के जरिए सरकार ये तय करने का प्रयास करती है कि आगामी वित्त वर्ष में अपनी कमाई की तुलना में किस हद तक खर्च कर सकती है। बजट बनाने की तैयारी 6 महीने पहले यानी कि सितंबर में ही शुरू हो जाती है। आइए अब आपको बताते हैं बजट से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। आजाद भारत का पहला बजट 26 नवंबर 1947 को तत्कालीन वित्त मंत्री आर के षणमुखम शेट्टी ने पेश किया था। देश के दूसरे वित्त मंत्री जॉन मथाई ने उन्नीस सौ उनचास-पचास का बजट पेश किया था, जो कि महँगाई पर केंद्रित था। साल 1955 के बजट से ही बजट से जुड़े दस्तावेज हिंदी में तैयार किए जाने लगे थे। 1955-56 के केंद्रीय बजट में काला धन उजागर करने की योजना शुरू की गई थी। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने उन्नीस सौ चौरानवे के केंद्रीय बजट में सर्विस टैक्स का प्रावधान किया था। साल उन्नीस सौ तिहत्तर-चौहत्तर के बजट में ब्लैक बजट के रूप में इसे जाना जाता है। इस साल बजट घाटा 550 करोड़ रुपए था। 1982 में वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी ने 1 घंटे 35 मिनट तक बजट स्पीच के साथ बजट पेश किया। उन्नीस सौ सत्तासी के बजट में राजीव गांधी ने पहली बार कॉरपोरेट टैक्स से परिचय करवाया था। बजट से जुड़े इन रोचक किस्सों को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, जरूर हमें कमेंट करके बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।